शाम का समय है और हम अपने उसी खेत में आज फिर खड़े हैं रिजल्ट दिखाने के लिए, जिसमें हमने डॉक्टर फसल की यूरिया और डॉक्टर फसल की जिंक का प्रयोग किया था। आज करीब सात दिन हो गए हैं और हम आपको रिजल्ट दिखाने जा रहे हैं कि जो हरियाली आई है, जो हमने कंपैरिजन किया था वो आई है या नहीं आई है, आप खुद देखिए। तो अभी आप हमारे इस खेत को देख सकते हैं, ये वो सारा खेत है जिसमें खूंटियाँ लगी हुई थी और बीच में आपको एलोइस भी दिख रहा है, उसका भी कारण मैं आपको बताऊंगा। यहाँ देख लीजिए काफ़ी ज़्यादा जो है हरियाली वो आ गई है। यहाँ पर तो किसी ने दवा छिड़क दी थी हमारे इस कोने पर, जहाँ से हमारी पूरी फसल ही जल गई है। और बात करें हरियाली की तो देख लीजिए इस समय आप देख सकते हैं दोनों में हरियाली लगभग बराबर किया गया है, यानी जिंक जो है वो अच्छी काम किया, यूरिया ने भी अच्छा काम किया है। आपको बता दें कि इसमें कुछ पत्ते जो हैं वो एलोइस हो गए हैं, जो निचले पत्ते हैं आपको ये देख लीजिए, कुछ इसमें जले जले पत्ते आपको दिख रहे हैं और उधर की साइड में आपको कुछ ज़्यादा दिख रहे होंगे, थोड़ा गोले गोले चक्कर में चकते चकते दिख रहे हैं। और इसका कारण यह है कि उस समय मैंने आपको दिखाया था कि हमारी जो मिट्टी है उसमें जो है फटने लगी थी, लेकिन उसके दो दिन बाद हमने देखा और हमें समझ में आ गया कि इसमें जो है सिंचाई की ज़रूरत है। खैर नमी थी, लेकिन यहाँ पर आप देख लीजिए उतना फुटाव भी नहीं है। और इस समय आप देख सकते हैं ये हमारा पैर इतना धंस रहा है। हमने सिंचाई कर दी थी तो जहाँ जहाँ पर पानी रुक गया है, जैसे इस जगह पर आप देखिए पानी रुक गया है, तो यहाँ पर हमारी पत्ते जो निचले सतह की हैं वो काफ़ी ज़्यादा पीली पड़ गई हैं। बाकी हरियाली का काम देख लीजिए इस समय बराबरी में दिख रहा है। बेशक मैंने पीछे बोया था, लेकिन आज देख लीजिए ये जिंक ने बहुत बढ़िया काम किया है, यूरिया ने बहुत बढ़िया काम किया है। और कितना पीला हमारा उस समय खेत था और इस समय बराबरी में खड़ा हुआ है। तो आई होप मैं यही कहना चाहूँगा कि आप भी लोग जब भी आपका पीलापन है या ऐसा कुछ दिख रहा है तो एक बार कम से कम यूरिया का, यूरिया के साथ आप जिंक का प्रयोग कीजिए, जिससे आपको भी ज़्यादा हरियाली मिल सके और ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी मिल जाते हैं पौधों को। तो इससे हमारे पौधों का विकास भी अच्छा खासा होता है और आप ये चीज़ देख रहे हैं इस खेत में।